जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, कि मुझे कहां फुर्सत कि मौसम सुहाना देखूं, तेरी याद से निकलूं ssc gd फिर जमाना देखूं। जो बच्चे ssc gd का भर्ती का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, भर्ती आ गई है, अब उनमें वापस जोश ठंडा हो गया है। साथ ही एक चीज जो सबसे बड़ी समस्या है, मैंने देखा है मेरे पिछले सारे वीडियो पर एक जो क्वेश्चन है वो बार बार आ रहा है कि सर जी आयु सीमा क्या रहेगी और कब से हमारी जो आयु है वो काउंट होगी। आपने भी देखा होगा, आपने कई ऐसे चैनलों पे आपने सर्च कर लिया होगा, लेकिन कोई भी इसके बारे में आपको जानकारी नहीं मिली होगी कि आपकी इस बार जो आयु है वो क्या रहेगी ssc gd में, क्या आयु में छूट मिलेगी या नहीं। आप सभी को बता दूं कि ssc gd से संबंधित आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, आपका भाई लेके आ जाएगा उस इंफॉर्मेशन को, और हंड्रेड परसेंट करेक्ट। अगर आप जांचना चाहो तो आज से बीस दिन पहले मेरा वीडियो देख लेना ssc gd की अपडेट का। तब किसी को कोई मुंह नहीं खोल रहा था कि नवंबर में ssc gd की भर्ती है, उस समय सिर्फ मेरा वीडियो चल रहा था और मेरे वीडियो के आने के सात दिन बाद में ये अपडेट आई थी। तो आयु वाली जो आपकी समस्या है ना, इसके बारे में भी मैं आपको बता दूं कि आयु में छूट रहेगी और हंड्रेड परसेंट छूट रहेगी, लेकिन तीन साल की छूट नहीं रहेगी। दूसरा कि age count कब से होगी, तो एज जो काउंट होगी लाडलो वो होगी चौबीस नवंबर से, चौबीस नवंबर दो हजार तेईस से आपकी आयु काउंट होगी। ठीक है, एक तो मैं आपको बता दिया तीन साल की छूट नहीं रहेगी। ठीक है, दूसरा जो काउंट होगी वो होगी चौबीस नवंबर दो हजार तेईस से, यानी इस डेट तक आपकी आयु कम से कम अठारह साल होनी चाहिए मिनिमम, ऊपर की बात नहीं कर रहा, मिनिमम। साथ ही एक चीज और बता दूं लाडलो कि अगर आप ssc gd की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हमारे अग्रिम बैच से जुड़ गए ऑनलाइन माध्यम से, जो बच्चे पहले कहीं तैयारी किए हुए वो अग्रिम बैच से तैयारी कर सकते हैं, बाकी हमारी अकेडमी आके तैयारी कर सकते हैं। मैं गारंटी लेता हूं हंड्रेड परसेंट कि जो बच्चे ऑनलाइन बेस से जुड़ गए उनका संपूर्ण जो कोर्स है वो उससे बाहर आपका कुछ नहीं रहेगा। अगर आप उस बैच से जुड़ गए, अगर आपने उस बैच में तीन माह तैयारी कर ली, अग्रिम बैच है Commando Academy APPLICATION पर ssc gd के लिए, अगर आप तीन महीने तैयारी कर ली उसके बाद में आप एसएससी की कोई भी एग्जाम उठा के देख लेना, ssc gd का कोई भी ओल्ड पेपर देख लेना, अगर इसके मैटर से कुछ बाहर हो जाए, क्योंकि ssc gd का जो सिलेबस है पिछले दस साल से मैं कवर करता आ रहा हूं और इसके पेपरों को बहुत अच्छे से देखता आ रहा हूं कि इसमें किस समय पे क्या-क्या बदलाव होते हैं। आप सभी को बता दूं इसके ओल्ड पेपर को एक हमारी बुक भी आ चुकी है, इसकी ओल्ड पेपर को लेकर जो भी FLIPKART और अमेजन पे मेन ट्रेंडिंग में है वो बुक भी आप ले सकते हैं अगर आप ssc gd 2023 के पेपरों का सॉल्यूशन चाहते हैं तो। ठीक है, तो ये बुक भी आप ले सकते हैं। ssc gd 2024 लिखना है FLIPKART और अमेजन पर, तो मेरी बुक आपके सामने आ जाएगी। आगे विराट सर कर देना। उस बुक को जब आप देखोगे उसमें सारे के सारे हस्तलिखित नोट्स हैं और मैं गारंटी लेता हूं कि अगर आप उन किताबों से और साथ एक इस बेस से जुड़कर अगर आपने तैयारी कर ली तो तीन माह बाद यानी बराबर नब्बे दिन बाद आप एसएससी का कोई भी पेपर उठा लेना, कोई भी पेपर आपको कहीं समस्या नहीं आएगी। एज मिनिमम 18 साल होनी चाहिए, ध्यान रखना। कब तक? 24 नवंबर 2023 तक। साथ ही मैक्सिमम एज में तीन साल की छूट नहीं मिलेगी। जहां तक मुझे मालूम है एक साल से या दो साल की छूट मिलेगी। मैं आपको बता दूं एक साल की छूट मिलने के चांसेस ज़्यादा है इस बार कि आयु सीमा 18 से 24 रहे। ठीक है, अब आप बोलोगे सर एक या दो में कंफ्यूज क्यों छोड़ रहे हो? क्योंकि एसएससी इस समय जो डिसीजन ले रही है, क्या पता नोटिफिकेशन के समय उस डिसीजन को बदल दे और आपको ये लगे कि सर उस समय ऐसे ही फेंक रहे थे। ठीक है, अगर अभी के डिसीजन की बात करूं तो एक साल की छूट है। अगर मान लो नोटिफिकेशन के समय किसी सरकार के द्वारा कुछ भी कोई अपडेट आ जाए तो इसको दो साल की भी की जा सकती है, क्योंकि एसएससी में बदलाव होना हर दस दिन में बदलाव हो जाता है एसएससी में, आपने देखा ssc gd में तो स्पेशली, इसलिए तो आयु में छूट भी रहेगी और आयु चौबीस नवंबर से काउंट होगी लाट। ठीक है, साथ ही जो बच्चे नहीं जुड़े हैं वो Commando Academy के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। मैं गारंटी लेता हूं आपको उस केवल जुड़ने से मात्र से ही आपका बहुत सारा फायदा होगा, क्योंकि कोई भी अपडेट है आपको सबसे पहले मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।